हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं बहुत ही जल्दी अगली कहानी के साथ आऊँगी, तो आ गई हूँ आज एक और विषय लेकर, जिसका विषय है आत्मसंतोष सबसे बड़ा सुख होता है और दान सबसे बड़ा पुण्य। एक नगर का राजा जिसे ईश्वर ने सब कुछ दिया था, एक समृद्ध राज्य, सुशील और गुणवती पत्नी, संस्कारी संतान, सब कुछ था उसके पास, पर फिर भी दुखी का दुखी रहता था। एक बार वो घूमते घूमते एक छोटे से गांव में पहुंचा, जहां एक कुम्हार भगवान भोले बाबा के मंदिर के बाहर मटकियां बेच रहा था और कुछ मटकियों में पानी भर रखा था और वहीं पर लेटे लेटे हरि भजन गा रहा था। राजा वहां आया और भगवान भोले बाबा के दर्शन किए और कुम्हार के पास जाकर बैठ गया। तो कुम्हार बैठा हुआ था और उसने बड़े आदर से राजा को पानी पिलाया। राजा कुम्हार से कुछ प्रभावित हुआ और राजा ने सोचा कि ये इतनी सी मटकियों को बेचकर क्या कमाता होगा। तो राजा ने पूछा, क्यों भाई प्रजापति जी, मेरे साथ नगर चलोगे? प्रजापति ने कहा, नगर चलकर क्या करूंगा राजा जी? राजा ने कहा, वहां चलना और वहां खूबसूरत मटकियां बनाना। प्रजापति ने कहा, फिर उन मटकियों का क्या करूंगा? राजा ने कहा, अरे क्या करेगा, उन्हें बेचना और खूब पैसा आएगा तुम्हारे पास। प्रजापति ने कहा, फिर क्या करूंगा उन पैसों का? राजा ने कहा, अरे पैसे का क्या करेगा, अरे पैसा ही तो सब कुछ है। प्रजापति, अच्छा राजन, अब आप मुझे ये बताइए कि उस पैसे से क्या करूंगा? राजा ने कहा, अरे फिर आराम से भगवान का भजन करना और फिर तुम आनंद में भी रहना। प्रजापति ने कहा, क्षमा करना हे राजन, पर आप मुझे ये बताइए कि मैं अभी क्या कर रहा हूँ। काफ़ी सोच विचार किया राजा ने और मानो इस सवाल ने राजा को झकझोर दिया। राजा, हाँ प्रजापति, जो आप इस समय आराम से भगवान का भजन कर रहे हो और जहाँ तक मुझे दिख रहा है कि आप पूरे आनंद में हो। प्रजापति ने कहा, हाँ राजन, यही तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि आनंद पैसे से प्राप्त नहीं किया जा सकता है। राजा ने कहा, हे प्रजापति जी, कृपया करके आप मुझे ये बताने की कृपा करें कि आनंद की प्राप्ति कैसे होगी। प्रजापति ने कहा, बिल्कुल सावधान होकर सुनना और उस पर बहुत गहरा मंथन करना। राजन, हाथों को उल्टा कर लीजिए। राजा, वो कैसे? प्रजापति ने कहा, हे राजन, मांगो मत, देना सीखो, और यदि आपने देना सीख लिया तो समझ लेना आपने आनंद की राह पर कदम रख दिया।
स्वार्थ को त्यागो, परमार्थ को चुनो। हे राजन, अधिकांशतर लोगों के दुख का सबसे बड़ा कारण यही है कि जो कुछ भी उसके पास है वो वह उसमें सुखी नहीं है और बस जो नहीं है उसे पाने के चक्कर में दुखी है। अरे भाई, जो है उसमें खुश रहना सीख लो, दुख अपने आप चले जाएंगे और जो नहीं है क्यों उसके चक्कर में दुखी रहते हो। तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि आत्मसंतोष से बड़ा कोई सुख नहीं और जिसके पास संतोष रूपी धन है वही सबसे बड़ा सुखी है और वही आनंद में है और सही मायने में वही राजा है। तो इसी के साथ सदैव प्रसन्न रहिए, जो प्राप्त है वही पर्याप्त है। नेक्स्ट स्टोरी जल्दी ही लेकर आऊँगी, तब तक आप इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।